इस लेक्चर के अंदर हम transfer learning को और भी डीपली देखेंगे, इन python कैसे अप्लाई होती है यूजिंग TensorFlow. मैं जो नोटबुक यूज़ कर रहा हूँ, मेरे पास नोटबुक बेसिकली जुपिटर नोटबुक की नहीं बात कर रहा, अपने लैपटॉप की बात कर रहा हूँ। मैं एम वन प्रो मैक्स जो मैकबुक का पीसी है उसको यूज़ करूँगा। आपके पास अगर एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है स्टिल बेटर, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है उसकी भी। और अगर ग्राफिक कार्ड नहीं भी है तो सिर्फ आउटपुट्स को देखिएगा और अंडरस्टैंड कीजिएगा, otherwise you need to spend a lot of time just to run these models. तो इसकी नोटबुक का लिंक ऑलरेडी मैंने आपको दिया हुआ है। Now we are going to look into it. हमारे पास ये तो हमने देख ली थी ओवरफिटिंग अंडरफिटिंग की। यहाँ पे transfer learning का मैंने एक पूरा फोल्डर बना दिया है। अगर आप जाएं नंबर टेन फोल्डर है, गिटहब की रेपोजिटरी है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, ठीक है। और इसके ऊपर हम transfer learning and fine tuning पे बात करते हैं और एग्जाम्पल को देखते हैं, and then we will see कि हमारे पास कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे वन प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ, प्रोजेक्ट वन ये मैंने ऑलरेडी बना के दिया हुआ है आपको। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे वो भी आपको बताता हूँ, and then we are going to learn कि ये कैसे काम करता है, ठीक है। हमारे पास जो कर्नल साहब हैं वो TensorFlow वाले हैं। अ, मैं पाइटॉर्च का ऑन कर लिया, Python environment, okay, we will see that later on. Okay, तो मैंने क्या किया है, इस नोटबुक को पहले से रन करा हुआ है आप लोग आप लोगों के लिए ताकि आप इसको चला सकें। सो, यहाँ पे हम क्या करें, transfer learning को यूज़ करेंगे। प्री ट्रेंड मॉडल है हमारे पास, Keras के अंदर है, इसको यूज़ करेंगे और फिर फाइन ट्यून करेंगे स्मॉलर डेटा सेट के ऊपर, एंड then हम इम्प्रूव करेंगे इसकी परफॉर्मेंस को, ठीक है। एग्जाम्पल के अंदर हम दिखाएंगे आपको इस कोड के अंदर कि आप किस तरीके से mobile net version two model को, जो एक pre trained on image net के डेटा सेट के ऊपर, ये एक डेटा सेट है इमेज नेटवर्क का, इमेज नेट का, उसके ऊपर प्री ट्रेंड मॉडल है for a new classification task using the CIFAR या साइफार इसको बोल सकते हैं, सी फार ही मैं इसे बोलूँगा, मैं साइफार नहीं कह सकता, सॉरी फॉर that. तो C I F A R CIFAR dash ten data set पे हम इसे यूज़ करेंगे, जो सिक्सटी थाउजेंड बत्तीस बाय बत्तीस कलर इमेजेस का डेटा है, टेन डिफरेंट क्लासेस का। हमारा डेटा सेट का नाम है सिफार टेन और हमने मॉडल जो यूज़ करना है प्री ट्रेंड वो है मोबाइल नेट वर्जन टू, ठीक है। ये नोटबुक आपके पास पड़ी हुई है, मैंने ऑलरेडी गिटहब के ऊपर इसे पुश कर दिया हुआ है। तो TensorFlow को हमने लोड किया, मोबाइल नेट वर्जन टू को लोड किया, मॉडल्स को लोड किया, मॉडल को, और यहाँ पे हमने ग्लोबल एवरेज पूलिंग लेयर को लोड किया क्योंकि ये कंप्यूटर विजन के अंदर यूज़ होनी है। ये डेटा सेट है और ये हमारे पास डेटा सेट को कैटेगोरिकल के अंदर चेंज करने के लिए, और ये इमेज जनरेटर, हमने डेटा डेटा ऑगमेंटेशन भी यहीं पे करनी है। ऑगमेंटेशन का मैंने पहले आपको समझा दिया, अब इसके अंदर और भी देखते हैं। हमने डेटा सेट लोड किया X train, Y train, X test, Y test के थ्रू तौर पे, तो ये डेटा सेट हमारे पास इस तरीके से आ गया। हमने डेटा को नॉर्मलाइज किया using divided by two fifty five, again वही चीज़ जो हम पहले करते आए हैं, और हमारे डेटा सेट के अंदर दस क्लासेस हैं, तो हमने इस वजह से उनको उस तरीके से हमने ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है। और हमने बेसिकली कैटेगोरिकल के अंदर उसे कन्वर्ट किया वाई ट्रेन को और वाई टेस्ट को, राइट। जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये डेटा सेट मेरे पास रैम के ऊपर, कैशे के ऊपर लोड हो जाएगा, विच आई ऑलरेडी डन। और हमारे पास ये टोटल इतने बाइट्स का डेटा है हमारे पास। So you can have a look on to that. और आपके पास इस डेटा सेट के लिए थोड़ी सी स्पीड चाहिए होगी, then it will work fine. Data augmentation क्या होती है? डेटा ऑगमेंटेशन बेसिकली आप डेटा को इंक्रीज़ करते हैं। डेटा को इंक्रीज़ करने से मुराद ये है कि आप एक ही वही तस्वीर है, उसको कभी फ्लिप हॉरिजॉन्टली कर लें, फ्लिप वर्टिकली कर लें, उसको जूम इन कर लें, उसको क्या करें, उसको जूम आउट कर लें, बॉर्डर्स आ जाएंगे आपके पास, आप उसको थोड़ा सा रोटेट कर लें, सेम इमेज को डिफरेंट तरीके से आप देखें। यानी कि अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ तब भी हम आ रही हूँ, मैं यहाँ पे बैठा हूँ तब भी हम आ रही हूँ, मैं अगर यहाँ पे बैठा हूँ तब भी हम आ रही हूँ। So this is called image augmentation. मतलब यहाँ पे बैठे को आप ऐसे कर दें, आप ऐसे कर दें इमेजेस को, ठीक है। तो एक इमेज की तीन तीन इमेजेस आप बना सकते हैं। और ये प्रिवेंट करती है ओवरफिटिंग को, मॉडल की परफॉर्मेंस को इंक्रीज करती है, और इम्बैलेंस डेटा को हम डील करते हैं इसके साथ। इम्बैलेंस डेटा क्या होता है? जिसमें जीरो इन्फ्लेटेड वैल्यूज हों या डिफरेंट किस्म का ऐसा डेटा सेट जहां पे एक क्लास की लेस रिप्रेजेंटेशन हो। यानी कि अब मैं बात वो वाली नहीं करना चाहता, पाकिस्तान में पहले ही इस वक्त इलेक्शन का दौर दौर है, पॉलिटिकली तो मैं बात नहीं करना चाहता, लेकिन मैं ये बता देता हूँ आपको कि अगर एक सूबे के अंदर, एक सूबे के अंदर एक पार्टी की कम सीटें हों, उसको बोलते हैं इम्बैलेंस क्लास डेटा सेट। एक की बहुत ज़्यादा हो, एक की बहुत कम हो। यानी कि मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के अंदर चार क्लासेस हैं आपके पास, एक कैटेगोरिकल वेरिएबल या क्लास की वैल्यूज़ कम हो बजाय दूसरों के। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। फिर आप डेटा को प्री प्रोसेस भी करते हैं। क्यों? क्योंकि since mobile net version two expect expect the data in 224 by 224, हमारा जो प्री ट्रेंड मॉडल है ना वो हमेशा 224 बाय 224 की इमेज पे काम करता है, लेकिन जो हमारा सिफार टेन का इमेज डेटा सेट है वो बत्तीस बाय बत्तीस पे काम करता है। We need to resize that first. तो मैंने क्या किया, इमेज जनरेटर के थ्रू डेटा को यहाँ पे पहले ऑगमेंट किया, ऑगमेंट करने के बाद हमने उसको रीसाइज भी यहीं पे कर लिया, ठीक है। So this is how you can do that, pre process the data, augment the data, और you can do a lot of other things as well. तो आप बेसिकली फीचर नॉर्मलाइज भी कर लेते हैं। There are some other parameters जो आप इस कोड को पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। सो हमने ये एक्स ट्रेन का सारे का सारा डेटा जो है उसको ऑगमेंट भी कर दिया और हमने अपने पास सेव भी कर लिया। एंड then हम क्या कर रहे हैं, हमने सिंपली बेस्ट मॉडल यहाँ से लिया और क्योंकि मोबाइल नेट वर्जन 2 हमने ऑटोमेटिकली यहाँ पे इसको पहले इंपोर्ट किया हुआ है तो हमारा प्री ट्रेंड मॉडल TensorFlow के अंदर ही मौजूद है। We don't need to import और डाउनलोड इट सेपरेटली, ठीक है। तो यहाँ पे मोबाइल नेट वर्जन 2 हमारे पास मौजूद है, तो मैंने इसी को यहाँ पे कॉल किया। तो हमने यहाँ पे बेस मॉडल, बेस्ट मॉडल नहीं, बेस मॉडल को लिया, वेट्स इसके इमेज नेट वाले लिए क्योंकि ये मॉडल के अंदर इमेज नेट का जो डेटा है उसके वेट्स ले लिए, वेट्स और बाइसेस न्यूरल नेटवर्क के अंदर जो होती हैं वहाँ से हमने ले लिया। हमने टॉप यानी कि उसका हेड उतार दिया, जिसकी मैं बात कर रहा था ना, हेड आपने अपना रखना है, अपने डेटा का, बाकी उतार देनी है सारी चीज़ें। सो मैंने यहाँ से इसको फॉल्स कर दिया, इंक्लूड टॉप फॉल्स, और इनपुट शेप मैंने बत्तीस बाय बत्तीस बाय तीन कर दी, ठीक है। यानी कि हमारे पास जो डेटा सेट है यहाँ पे ये बत्तीस बाय बत्तीस का है, तो बजाय दो सौ चौबीस बाय दो सौ चौबीस के मैंने यहीं पे बता दिया कि भाई या तो मैं इमेजेस का साइज चेंज कर देता हूँ या मैं इनपुट शेप अपनी बता देता हूँ कि भाई इसको अपने पास सेव करो, बत-, चार सौ, पाँच सौ चौबीस के चार सौ चौबीस, दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस वाली नहीं, तो वो यहाँ से तीन बत्तीस बत्तीस वाली इमेजेस ले लेगा। So this is the base model mobile net 2 जो ऑलरेडी ट्रेंड है। बेस मॉडल को मैंने जो है वो फ्रीज कर दिया, ठीक है, यानी कि मैंने पिछली लेयर्स को ट्रेन नहीं कर रहा, सिर्फ हेड अपना डालूंगा इसके अंदर, ये वाला जो अपने डेटा का, एंड दैट्स इट। मैं पिछली लेयर्स को ट्रेन नहीं कर रहा, जिसको हम फाइन ट्यूनिंग बोलते हैं। मैंने आपको बताया था ना कि लेयर बाय लेयर भी आप ट्रेन कर सकते हैं, मैं वो नहीं कर रहा अभी, मैंने इसको करी फॉल्स दिया। अब हम क्या करते हैं, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे custom layers on top of our task, ठीक है, हम वो कस्टम लेयर्स यहाँ पे ऐड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो हमारी बेस मॉडल डॉट आउटपुट थी, यानी कि इसकी जो आउटपुट है हमारे पास ये वाली, इसको एक्स के इक्वल रखा और एक्स के अंदर हमने ये वाली पूलिंग लेयर डाल दी, यानी कि उसका हेड उतार के जो आउटपुट थी अपनी लेयर बीच में डाल दी और हमने ये वाली कनेक्टेड लेयर भी इसके अंदर डाल दी और that's it. At the end हमने क्या किया, प्रेडिक्शंस हमने कर ली सॉफ्ट मैक्स के through. So and this is how you can actually add your custom layers, और आप अपनी मर्जी से इन लेयर्स को अंदर ऐड कर सकते हैं। Now we will redefine the model. Model is equal to inputs is equal to base underscore model dot input, ठीक हो गया, यहां तक आपको समझ आ गई। और आउटपुट्स आपकी प्रेडिक्शंस हैं, यानी कि ये वाली लेयर्स को हमने यहां पे अटैच कर दिया। तो ये जो हमारी लास्ट वाली लेयर है वो ये वाली है, ठीक है, डेंस 10 एक्टिवेशन सॉफ्टमैक्स, क्योंकि मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है। और हमारे पास ये जो बेस मॉडल की आउटपुट थी ये हमने यहाँ पे ऐड कर दी, which is a kind of hidden layers और इनपुट लेयर्स। तो हमने यहाँ पे इनपुट्स और आउटपुट्स बता दी कि हम क्या कर रहे हैं, अपनी लास्ट वाली लेयर्स को ऐड करना चाह रहे हैं। तो ये हमारे पास इनपुट की एक लेयर हो जाएगी, ये हमारे पास आउटपुट की हो जाएगी। So when you run this model you will understand easily.
फिर हम ऑप्टिमाइज़र डाल रहे हैं जी यहाँ पे, और यहाँ पे कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी हमने रखा, मैट्रिक्स एक्यूरेसी रख दिया, और ये मैं बत-, अ, दस ईपॉक्स के लिए इसको रन कर रहा हूँ, और हर ईपॉक के ऊपर बेसिकली मैं बैच साइज़ को भी रन कर रहा हूँ। और इसको रन करने के बाद हमारे पास जब हमने इसे प्लॉट किया, this is how it looks like. So ये मॉडल एक्यूरेसी हमारे पास कुछ इस तरीके से रैंडम आ रही क्योंकि मैंने बहुत कम ईपॉक्स रन किए हैं, ठीक है। When you run more epochs you will have more results. अभी मैं मॉडल को उठा के वैसे यूज़ कर रहा हूँ and you can actually see कि एक्यूरेसी बहुत थोड़ी है, तो मेरे पास एक्यूरेसी अट्ठाईस फीसद आ रही है, ठीक है, और यहाँ पे लॉस हमारे पास बहुत हैवी आ रहा है। फिर मैंने क्या किया, फाइन ट्यून किया लेयर्स को यहाँ पे, तो इसको हम और भी डिटेल में देखेंगे। This is just to tell you कि इस इन नोटबुक्स के अंदर क्या है। तो मैंने पहले तो अनफ्रीज किया मॉडल को जो मैंने पहले फ्रीज किया हुआ था। फाइन ट्यून मैंने यहाँ पे कहा, बोला कि सौवीं लेयर से फाइन ट्यून करना स्टार्ट करो और उस लेयर से आगे फाइन ट्यून पे लेके जाओ। फाइन ट्यून क्या करना है, हर मॉडल को अपने डेटा पे ट्रेन करना है, यानी कि जो प्री ट्रेंड मॉडल है उसको उठाया, उसका धड़ सर से अलग किया और उसके ऊपर अपना मॉडल बिल्ड करना शुरू कर दिया। अब मेरा मॉडल आधा खुद भी ट्रेन होगा, इसको बोलते हैं फाइन ट्यूनिंग। आधा पिछला मॉडल ट्रेन हुआ है प्री ट्रेन, और आधा मेरा मॉडल ट्रेन होगा, या some kind of percentage of your model and the other model, ठीक है। So this is how you can actually do that. और इसको फिर आप कंपाइल करते हैं और यहाँ पे आप लर्निंग रेट, इसकी मैं बात कर रहा था, आप लर्निंग रेट भी बता सकते हैं। एंड then आप अगेन फाइव ईपॉक्स के लिए इसे रन करते हैं and here you can see, मैंने इसको दोबारा से जब रन किया, here you can see कि हमारे पास प्री फाइन ट्यूनिंग वैलिडेशन हमारे पास ये वाली थी, और, और फिर हमारे पास प्री फाइन ट्यूनिंग ट्रेनिंग का जो हमारे पास एक्यूरेसी थी वो ये थी, ठीक है। और ये आफ्टर फाइन ट्यूनिंग वैलिडेशन हमारे पास ये ऑरेंज वाली है। तो आप देखें कि हमारी एक्यूरेसी में अच्छा खासा बूम आया है। तो यहाँ पे एक्यूरेसी जितनी भी थी अब ये इंक्रीज हो रही है, और अगर आप गौर करें फाइन ट्यूनिंग ट्रेनिंग पे ज़्यादा है और यहाँ पे कम है, इसका मतलब है ओवरफिटिंग भी हो रही है, but we will see that. और इस तरीके से आप फाइन ट्यूनिंग भी कर सकते हैं। सिंपली आप एक लेयर का बताते हैं कि कहाँ पे चेंज करनी है और वहाँ से आगे आपका मॉडल ट्रेन होना स्टार्ट हो जाता है, but it takes a lot of time to train that model, ठीक है। सो यहाँ पे जनाबे वाला आपके पास लॉस एंड एक्यूरेसी दोनों आपके सामने है। तो अगर आप गौर करें जहाँ पे लॉस आपके पास ज़्यादा था वहाँ पे एक्यूरेसी बहुत कम थी। So this kind of things happen in validation data set based on the overfitting. अगर आप ड्रॉप आउट लेयर ऐड कर देंगे या रेगुलराइजेशन ऐड कर देंगे देन इससे भी छुटकारा मिल जाएगा। So this is how you can use pre trained models. ये एग्जाम्पल वन थी जी आपके पास। इसी तरीके से मेरे पास एग्जाम्पल टू या प्रोजेक्ट टू भी है। तो यहाँ पे इसको मैंने रन किया अगेन, तो ये कैट्स एंड डॉग्स की तस्वीरें हैं। हमने क्या किया जनाबे वाला, यहाँ पे TensorFlow के अंदर हमने डेटा सेट लोड किया, लोड करने के बाद कैट्स एंड डॉग्स की तस्वीरें आ गई और इन तस्वीरों को हमने ऑटो ट्यून किया, डेटा ऑगमेंटेशन किया हॉरिजेंटल फ्लिप के साथ और रैंडम रोटेशन के साथ। देन हमने जनाब ये इस तरीके से, ये डेटा ऑगमेंटेशन है, सेंटर वाली तस्वीर रोटेटेड रोटेटेड, सेंटर वाली rotated rotated. So this is how you can augment the data. ये मैंने डेटा को ऑगमेंट किया यहाँ पे, एंड देन हमने जो मॉडल यहाँ पे यूज़ किया है वो mobile net version 2 again use किया है, लेकिन इसको ट्रेन किया है अपने डेटा सेट के ऊपर, ठीक है। So here you can see कि आपका डेटा मॉडल इस तरीके से नज़र आता है और ये आपका मॉडल है जनाब जो प्री ट्रेंड है। अब आप चेक कीजिएगा, मोबाइल नेट वर्जन 2 इस मॉडल का नाम है और इसका वर्जन है zero zero underscore one sixty, इससे भी ऊपर आ गए। अब इसकी लेयर चेक कीजिएगा, क्या एक आम बंदा इसको कर सकता है जनाब अपने पीसी पे ट्रेन? देखिएगा, ले जनाब अभी स्टार्ट हुए हैं लेयर, चेक करें, लाइनें चेक करती जाएं, इतनी लेयर्स आप अपने मॉडल पे ट्रेन कर सकते हैं? चेक करें, बहुत ही मुश्किल हो जाना है। और टोटल पैरामीटर्स इतने हैं आपके पास, तीन तीन छः, टू मिलियन प्लस पैरामीटर्स हैं और तकरीबन नॉन ट्रेनेबल पैरामीटर्स आपके पास 2 मिलियन समथिंग ही है। ट्रेनेबल पैरामीटर्स इसमें अंदर 0 है क्योंकि हमने फॉल्स किया हुआ है इसको। So this is how you can have a look कि मॉडल, प्री ट्रेंड मॉडल का क्या फ़ायदा है। एंड उसी के अंदर से आप अपनी लेयर चूज़ कर सकते हैं कि किस लेयर के अंदर चेंजेस लेके आनी है। मैंने सौवीं चूज़ की थी last time, so now you can choose your own layer. ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब यहाँ पे देखें कि मॉडल के साथ फिर छेड़खानियाँ हुई यहाँ पे, और मैं सिर्फ आपको रिजल्ट दिखाना चाह रहा हूँ। ये मैं रन करके रख दिया हुआ, आप इस नोटबुक को दोबारा से देख सकते हैं। ये देखें, ये सारा मॉडल ट्रेन हुआ। अब चेक कीजिएगा, ये पहला हमारे पास मॉडल है और ये training and validation accuracy check करें। ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी है, ये वैलिडेशन एक्यूरेसी है, and both are working in nice way. कोई रैंडमाइज, रैंडमनेस नहीं है, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन, कोई चेंजेस नहीं है वैलिडेशन में भी ट्रेनिंग में भी। So this is kind of, uh, good fit, robustness of the model. ठीक है, सो हमारे पास एक्यूरेसी आ गई और ये लॉस है। और this is how you can actually have a look into different models. अब मैंने क्या किया है, मैंने transfer learning फाइन ट्यूनिंग के model, transfer learning TensorFlow hub and crop net, इसकी कुछ नोटबुक्स आपको यहाँ पे दी हैं और ये tensorflow की वेबसाइट से मैंने उठाई हैं, उनका क्रेडिट मैंने दिया हुआ है। तो ये भी डेटा उनका ही है और ये 2019 में इन्होंने ये अपलोड की हैं। ये वही कैट्स एंड डॉग्स की सारी की सारी मैंने नोटबुक यहाँ पे रख दी है। You can have a look, you can understand that, and at the end you will see कि जब आप इस तरह की कर्व्स देखते हैं और आपका मॉडल फाइन ट्यून आप करते हैं, I am just wanna, I just wanna show you कि क्या चेंज आती है।
यहाँ पे वैलिडेशन एक्यूरेसी आपके पास है पॉइंट नाइन सेवन, ठीक है, यानी कि 97% वैलिडेशन एक्यूरेसी है। अब हम चलते हैं जनाबे वाला फाइन ट्यूनिंग की तरफ। चेक करें, फाइन ट्यूनिंग करने के फौरन बाद पॉइंट नाइन एट एट हो गई है सेम डेटा सेट के ऊपर, और आपकी एक्यूरेसी एट द एंड कुछ इस तरीके से आ रही है। और जहाँ से ट्रेनिंग करना स्टार्ट की है वहाँ से एक्यूरेसी बढ़ना स्टार्ट हो जाती है, something like this. So you can actually say कि यहाँ से फाइन ट्यूनिंग स्टार्ट की है, पीछे वाला मॉडल वही है प्री ट्रेंड, यहाँ से आगे हमारा मॉडल है, ठीक है, ये धड़ है और ये सर है। So this is how you can use the transfer learning, और उसके बाद आप इसको, अ, यूटिलाइज भी कर सकते हैं। सो अब आपने क्या करना है, ये जो आपके पास नंबर 10 वाला transfer learning वाला सेक्शन है इसको आपने देखना है, और ये सारे का सारा कुछ मैंने गिटहब के ऊपर अपलोड कर दिया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Please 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 go to these notebooks. अगर आपके पास जीपीयू है तभी रन करें, जीपीयू नहीं है तो सिर्फ आउटपुट्स देख लें, मैंने रन करके रख दी हुई हैं, एंड इंशाल्लाह आपको transfer learning जो है उसकी समझ आ गई होगी। Now you have to look for one important assignment जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ।